नमस्कार, आज मैं बनाने जा रही हूँ कद्दू और करील की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी होती है। करील जो छत्तीसगढ़ के लोग ज़्यादा इसे खाते हैं।
सबसे पहले कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, उसके बाद जीरा डाल देंगे और सरसों डाल देंगे। और ये देखिए, ये है करील, ये बांस के नई कोपलों से बनता है। और टमाटर, सूखी खड़ी मिर्च ले लेंगे, ये कद्दू है। और जीरा और सरसों भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता। अब डाल देंगे हम सूखी लाल मिर्च। इसके बाद इसमें डालेंगे लहसुन, प्याज डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे करील। करील को थोड़ा तलने के बाद डालेंगे हम इसमें कद्दू और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब डाल देंगे मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और नमक, टमाटर। इसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है और एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाल डालना है, कद्दू पानी छोड़ता है। अब हम इसे ढक देंगे और ढककर ही इसे हम पकाएंगे। ये देखिए, सात मिनट बाद हम इसे खोल कर देखेंगे कद्दू पका है कि नहीं।
और बहुत ही जल्दी पक जाता है कद्दू, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स कीजिएगा। चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें अगर नए हैं तो। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। तो कद्दू और करील की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। अभी ये सीज़न करील का भी है और कद्दू भी आसानी से मिल जाता है, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you for watching.